आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट, सवाल है विद्युत अपघटन की प्रक्रिया में कैथोड पर होता है। यहाँ पर चार विकल्प दिए हुए हैं। पहला है ऑक्सीकरण, दूसरा है अपचयन, तीसरा है अवक्षेपण और चौथा है विलोपन। तो इसको मैं पहला, ये आपका दूसरा विकल्प हो गया, ये तीसरा विकल्प और ये आपका चौथा विकल्प। अब देखो, अगर हम बात करें, अगर आपका विद्युत अपघटन हो रहा है तो देखो विद्युत अपघटन में, विद्युत अपघटन प्रक्रिया में कोई भी आपका सबस्टेंस है जिसका विद्युत अपघटन हो रहा है, विद्युत अपघटन प्रक्रिया में आपको याद रखना है कैथोड पर हमेशा, कैथोड पर हमेशा क्या होने वाला है, कैथोड पर हमेशा अपचयन होता है। कैथोड पर हमेशा क्या होता है, अपचयन होता है। और अपचयन होने का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करना। अपचयन का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करना, यानी कि ऑक्सीकरण अंक में वृद्धि होना। अगर वो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर रहा है तो ऑक्सीकरण अंक में क्या होगी, वृद्धि होगी। ऑक्सीकरण अंक में वृद्धि होना, यही क्या कहलाता है आपका, अपचयन कहलाता है। लेकिन अगर मैं बात करूं आपका एनोड पर क्या होता है, ये जो आपका एनोड होता है उस पर हमेशा आपका ऑक्सीकरण होता है। उस पर क्या होता है, हमेशा ऑक्सीकरण होता है। और आप जानते हो ऑक्सीकरण का क्या मतलब होता है, ऑक्सीकरण का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन का त्याग करना। और अगर कोई भी स्पीसीज इलेक्ट्रॉन का त्याग करेगी तो ऑक्सीकरण अंक में क्या हो जाएगी, सॉरी यहाँ पर हम बात करेंगे, सॉरी यहाँ पर देखो अपचयन में ऑक्सीकरण अंक में क्या होती है आपकी घटोत्तरी होती है। ऑक्सीकरण अंक में क्या होती है आपकी घटोत्तरी होती है, सॉरी वृद्धि नहीं होती है, यहाँ पर ऑक्सीकरण अंक में घटोत्तरी होती है, यानी कि घटोत्तरी यानी कि घटता है, ठीक है। और अगर मैं बात कर रहा हूँ एनोड के केस में, एनोड के केस में क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है, इलेक्ट्रॉन को वो त्यागता है और जब वो इलेक्ट्रॉन को त्यागेगा तो ऑक्सीकरण अंक में वृद्धि होगी। ऑक्सीकरण अंक में क्या होने वाली है आपकी, वृद्धि होने वाली है। और अपचयन के केस में इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है जिससे ऑक्सीकरण अंक में घटोत्तरी होती है। तो आपका यहाँ पर जो विकल्प होने वाला है, दूसरा वाला विकल्प सही होगा। विद्युत अपघटन की प्रक्रिया में कैथोड पर हमेशा क्या होगा, अपघटन होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।